Maharashtra में जल्द विधानसभा चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियों का दौर शुरू हो चुका है। राजनीतिक दल अपने अपने दाव पेच लगाना शुरू कर चुके हैं। राज्य में सत्ताधारी महायुति का मुकाबला महाविकास आघाड़ी से है। चुनाव को लेकर इस वक्त सबसे ज्यादा चर्चा सीट बंटवारे और सीएम फेस को लेकर हो रही है। एक तरफ महायुति में इसे लेकर सहयोगी दल आपस में भिड़ रहे हैं, सीएम फेस को लेकर रार छिड़ी हुई है, तो वहीं महाविकास आघाड़ी में मामला बेहद शांत तरीके से सुलझाने की कोशिशें चल रही हैं। लेकिन महायुति कुछ वक्त से दावा कर रहा है कि महाविकास आघाड़ी में सीएम फेस को लेकर ठनी हुई है। विधानसभा चुनाव में सीएम पद के चेहरे को लेकर महाविकास आघाड़ी में खींचतान चल रही है। लेकिन अब शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray के बयान ने महायुति के सभी दावों को खारिज कर दिया है। दरअसल Uddhav Thackeray ने बड़ा बयान दिया है और साफ कर दिया है कि MVA जीता तो Maharashtra का अगला सीएम कौन होगा। आज इस पर अपनी स्पेशल रिपोर्ट में हम करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं आंचल। Maharashtra में जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहा है, उसी के साथ दिन ब दिन सियासी माहौल और गर्माता जा रहा है। राजनीतिक दलों में आपसी टकराव भी बढ़ता जा रहा है। हाल ही में सत्ता पक्ष की ओर से दावे किए जा रहे थे कि MVA में सीट बंटवारे और सीएम चेहरे को लेकर ठनी हुई है, लेकिन MVA ने महायुति के दावे को खारिज कर दिया है। इसके साथ ही महायुति के मंसूबों पर पानी फेर दिया है। दरअसल हाल ही में Uddhav Thackeray दिल्ली दौरे पर आए थे। कहा जा रहा था कि वो सीएम पद के लिए दावेदारी की उम्मीद से दिल्ली आए, जहां उन्होंने कांग्रेस हाईकमान से मुलाकात की, जिसके बाद सत्ता पक्ष की ओर से ये कहा जा रहा था कि उद्धव खाली हाथ Maharashtra लौट गए हैं। लेकिन अब Maharashtra में शुक्रवार को MVA की बड़ी बैठक हुई। इस दौरान शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray ने सीएम पद को लेकर कहा कि आज से हम लोग मिलकर आगे की लड़ाई की शुरुआत कर रहे हैं। इस लड़ाई में हमारी जीत तय है। सभी मुझसे पूछ रहे हैं कि सीएम पद का इस बार चेहरा कौन होगा। ये सवाल मुझसे बार-बार प्रदेश के नेता पूछ रहे हैं। मैं कहता हूं, शरद पवार साहब और पृथ्वीराज जी, आप जिसे भी सीएम बनाएंगे मेरा समर्थन है। Uddhav Thackeray के इस बयान से साफ हो गया है कि MVA में सब कुछ ठीक है। Maharashtra में विधानसभा चुनावों में सीट शेयरिंग और सीएम पद को लेकर महाविकास आघाड़ी यानी MVA के घटक दलों में सहमति बनती दिखाई दे रही है। MVA की तरफ से दावा किया जा रहा है कि Maharashtra में MVA की सरकार बनेगी। सीएम किस दल का होगा और कौन होगा ये चुनावों के बाद तय कर लिया जाएगा। सीएम सबकी सहमति से ही बनाया जाएगा, यानी सीएम पद को लेकर MVA में टकराव नहीं दिखाई दे रहा है। साफ है कि MVA एकजुट होकर मजबूती के साथ आगामी विधानसभा चुनाव लड़ेगा और इसके साथ ही उन्होंने विधानसभा चुनाव के लिए एक रणनीति भी तैयार कर ली है, जिससे महायुति की मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। Uddhav Thackeray ने bjp को चुनौती दे दी है। उन्होंने कहा कि हम चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं, तुम रहोगे या मैं रहूंगा, इस जिद से चुनावी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। हम सबको ये शपथ लेना होगा कि हमें उम्मीदवारी मिले या ना मिले, bjp को हराएंगे। साफ है कि लोकसभा चुनाव के बाद से MVA का जोश हाई है और इसी के चलते MVA ने एकजुट होकर विधानसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया। MVA सत्ताधारी महायुति पर भारी पड़ता दिखाई दे रहा है और इसका डर पूरे एनडीए में भी दिखाई दे रहा है। दरअसल लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद से ही ये दावा किया जा रहा है कि राज्य में MVA को बड़ी जीत मिल सकती है।
लोकसभा चुनाव में राज्य की 48 सीटों में से MVA को 30 और महायुति को सिर्फ 17 सीटें ही मिली थी, जिसके बाद से MVA के हौसले बुलंद हो गए हैं और ऐसे में MVA पूरे जोश के साथ विधानसभा चुनाव की तैयारियों में लग गया है। हाल ही में bjp ने जनता का मूड जानने के लिए सर्वे कराया। सर्वे में पार्टी को राज्य की 288 सीटों में से मात्र 55 से 65 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं, यानी 40 से 50 सीटों का नुकसान अकेले bjp को ही होता दिखाई दे रहा है। यानी विधानसभा चुनाव में MVA सरकार बनाता हुआ दिख रहा है, जिसके बाद से MVA की जीत का दावा सच साबित होता दिखाई दे रहा है। लोकसभा चुनाव में bjp के चलते ही महायुति को बड़ा झटका लगा था, जिसके बाद एनडीए पर सवाल उठते रहे हैं। वहीं अब Uddhav Thackeray ने bjp के गठबंधन को लेकर सवाल खड़े कर दिए हैं। Uddhav Thackeray ने कहा, हमने जो bjp के साथ गठबंधन में देखा वो अनुभव मुझे फिर से नहीं चाहिए। bjp के साथ बैठक में हमेशा ये देखते थे कि जिसकी ज्यादा सीट उसका सीएम होगा, तब वो हमारी सीट गिराने के पीछे पड़ जाते थे। ये कोई गठबंधन होगा क्या? Uddhav Thackeray ने bjp को चेतावनी दे दी। उन्होंने लोकसभा चुनाव का जिक्र करते हुए कहा कि जिस प्रकार से लोकसभा चुनाव में हम लोगों ने मोदी सरकार का बुरा हाल किया, उससे बुरा हाल इस बार करेंगे। bjp को बता देना है कि देश को भारत सरकार चाहिए, ना कि मोदी सरकार। विधानसभा चुनाव को लेकर महायुति में सीट बंटवारे पर रार छिड़ती हुई नजर आ रही है। सवाल तो यहां तक उठ रहे हैं कि क्या चुनाव से पहले ही एनडीए बिखर जाएगा, जबकि विपक्ष के महाविकास अघाड़ी गठबंधन के बीच सीट बंटवारे पर सहमति बनती दिखाई दे रही है। CM पद के लिए MVA की तरफ से साफ कर दिया गया है कि सबकी सहमति से उम्मीदवार तय किया जाएगा। तो वहीं MVA में सीट बंटवारे को लेकर कई फॉर्मूले पर बात की जा रही है। महाविकास अघाड़ी यानी MVA में सीट बंटवारे के तीन फॉर्मूले हैं। पहला, तीनों पार्टियां बराबर बराबर सीटों पर लड़ें। दूसरा फॉर्मूला ये है कि कांग्रेस को छियानवे से 100 सीटों पर लड़ना चाहिए, Uddhav Thackeray को छियानवे से 100 सीटों पर लड़ना चाहिए, जबकि शरद पवार को 90 से छियानवे सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। तीसरे फॉर्मूले के तहत कांग्रेस और ठाकरे को 100-100 सीटों पर और पवार को 88 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। लेकिन विधानसभा में जो भी जीतेगा उसकी सीटों का फॉर्मूला लोकसभा जैसा ही होगा। तो वहीं विधानसभा चुनाव से पहले महायुति टेंशन में दिखाई दे रही है। लोकसभा चुनाव के बाद महायुति में आपसी कलह की खबरें सामने आती रही हैं। पार्टी में पड़ी फूट ही एक बड़ी वजह है जिसकी वजह से अभी तक महायुति में सीट बंटवारा नहीं हो पाया है। सीट बंटवारे को लेकर महायुति में बैठक तक नहीं हो पा रही है, जबकि MVA में एक के बाद एक बैठक का दौर जारी है। महायुति में सीटों और CM पद को लेकर भी अभी तक पेच फंसा हुआ है। bjp समेत पूरे महायुति की बौखलाहट साफ-साफ दिखाई भी दे रही है। दावा किया जा रहा है कि bjp को डर है कि कहीं ना कहीं वो Maharashtra में साफ ना हो जाए। Uddhav Thackeray ने विधानसभा चुनाव को लेकर कहा कि bjp वाले विधानसभा चुनाव एक महीना आगे के लिए ढकेलना चाहते हैं ताकि लोग भूल जाएं कि हमने कोरोना काल में कितना काम किया।
ये कोशिश करने में लगे हैं लोग भूल जाएं हमने क्या किया। नई नई योजना लाकर कई आईएएस ऑफिसर मुझसे कह रहे हैं कि उद्धव जी आप जल्दी आइए, Maharashtra के अफसरों को शिंदे सरकार धमकी दे रही है। कहा जा रहा है कि शिंदे सरकार हार के डर से गलत नीति का इस्तेमाल कर रही है। महायुति में टकराव बढ़ता दिखाई दे रहा है। महायुति में अब तक ये ही नहीं तय हो पाया है कि महायुति किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगा। तो वहीं MVA मजबूती से bjp और उसके सहयोगियों का डटकर मुकाबला करने के लिए तैयार है। MVA ने साफ कर दिया है कि जिस तरह से bjp को मुंह की खानी पड़ी थी, वैसे ही विधानसभा चुनाव में भी bjp को निराशा ही हाथ लगेगी। विधानसभा चुनाव में MVA ही जीत दर्ज करेगी। दूसरी ओर महायुति भी दावा कर रही है कि विधानसभा चुनाव में वो सरकार बनाएगी, लेकिन उनके दावों में कितनी सच्चाई है ये तो देखने वाली बात होगी। महायुति में CM पद को लेकर विवाद तेज हो गया है। महायुति में सभी सहयोगी CM पद के लिए अपनी अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। एक तरफ bjp नेता संकेत दे रहे हैं कि चुनाव bjp के नेतृत्व में होगा और सरकार बनने पर इस बार CM पद सहयोगी का नहीं होगा, बल्कि bjp का ही CM होगा। तो वहीं दूसरी तरफ शिवसेना शिंदे गुट की तरफ से दावा किया जा रहा है कि bjp हाईकमान से पहले ही डील हो चुकी है कि चुनाव एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में लड़ा जाएगा और सरकार बनी तो शिंदे ही CM होंगे। तो एनसीपी ने भी अब CM पद को लेकर दावा ठोक दिया है। साथ ही Maharashtra विधानसभा चुनाव के लिए सीट बंटवारे में भी बड़ा हिस्सा मांगा है। ऐसे में सवाल ये भी है, क्या ये एनडीए एक साथ चुनाव लड़ भी पाएगा या एनडीए विधानसभा चुनाव से पहले ही बिखर जाएगा? फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।